दोस्तों, pm awas yojana की नई लिस्ट जारी हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आज फिर जारी हुई नई लिस्ट pm awas yojana के तहत पचासी दशमलव तेईस करोड़ खाते में जमा हुई इसकी पहली किस्त। जी हाँ दोस्तों, इसकी जो पहली इंस्टॉलमेंट है वो जमा हो चुकी है और इसकी नई सूची भी जारी हो चुकी है। इस सूची में उन सभी ग्रामीण वासियों का नाम है जिनके अभी तक पक्के घर नहीं बने हैं और उनके पास उनका सिर्फ कच्चा मकान है, तो उसका नाम इस सूची में जोड़ा गया है। ये सूची नई अभी भी जारी की गई है। अगर आपका नाम इस सूची में नहीं है तो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आप किस फ़ोन नंबर पर कॉल करके इसकी शिकायत भी कर सकते हैं और यदि आपका नाम सूची से हटाया गया है तो उसके लिए भी आपको फ़ोन नंबर दिया जाएगा ताकि आप इसके अधिकारी से बात कर सकें और अपनी शिकायत दर्ज कर सकें। तो दोस्तों, इस आवास योजना के तहत आपको एक लाख बीस हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि मिलेगी, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक लाख बीस हज़ार रुपये की आपको इसमें प्रोत्साहन राशि मिलेगी। अभी तक पचासी दशमलव तेईस करोड़ खाते में यह रुपया जमा किया जा चुका है और इसकी ये नई सूची जारी हो चुकी है। तो इस सूची को आप किस प्रकार से देख सकेंगे और इसका कॉन्टैक्ट नंबर अधिकारी का वो भी आपको इस वीडियो में दिया जाएगा, तो बने रहें हमारे साथ। दोस्तों, उससे पहले आपको बता दें, इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इसका बेल बटन प्रेस करें। तो सबसे पहले हम आपको इसकी सूची दिखाते हैं और आपको प्रूफ के साथ दिखाएंगे कि इसकी पहली किस्त जारी हो चुकी है। तो किस्त देखने के लिए सबसे पहले हम गूगल में जाएंगे। देख सकते हैं हम आ चुके हैं इसकी official website P M A Y G dot N I C dot in. ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस पर जब क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट पर इस आपको इसकी नई सूची दिखाई देगी। वो किस प्रकार से देखनी है, आपको यहाँ पर थ्री डॉट यानी ये जो थ्री कॉलम दिए हुए हैं इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको आवास सॉफ्ट के ऊपर, इसके बाद आपको रिपोर्ट के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपको नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर आपको हम बिल्कुल नया तरीका बताएंगे ताकि आप इसी महीने की अभी जो लिस्ट जारी की गई है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो इसकी ताज़ा लिस्ट देखने के लिए आपको यहाँ पर सबसे नीचे स्क्रॉल करना है। यहाँ पर देख सकते हैं ये जो एच सोशल ऑडिट रिपोर्ट्स का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर इसके नीचे एक ऑप्शन दिया हुआ है बेनिफिशरी डिटेल्स फॉर वेरिफिकेशन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक नया पेज खुल जाएगा। इस पेज में सबसे पहले आपको अपना प्रदेश सेलेक्ट करना है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आप अपना प्रदेश सेलेक्ट करेंगे। आप जिस प्रदेश से रहने वाले हैं। इसके बाद आपको फिर से नीचे स्क्रॉल करना है और दूसरे ऑप्शन में आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट यानी अपना ज़िला चुन लेना है, जिस ज़िले के आप रहने वाले हैं। इसके बाद आप नीचे फिर से स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको आपकी ब्लॉक चुननी है, जो आपका विकास खंड है उसको चुन लेना है। इसके बाद आपके सामने अब आपकी ग्राम पंचायत खुल जाती है कि आपकी ग्राम पंचायत कौन सी है, उसे आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। अब सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो सबसे आखिरी ऑप्शन आता है, इसमें आपको साल चुनना है कि आप कौन से साल की देखना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम नई वाली सूची देखेंगे तो यहाँ पर 20 और 21 के ऊपर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद अब आपको किस योजना के तहत यह सूची देखनी है, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण देखनी है या फिर यहाँ पर देख सकते हैं और भी बहुत सारी आवास योजना की स्कीमें हैं, आप इनको भी चेक कर सकते हैं कि इनमें किन किन लोगों का नाम दिया गया था और किन लोगों का नाम इस सूची में आया है और किन को इस योजना का लाभ प्राप्त हुआ है। तो अभी हम आपको प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की सूची बताएंगे। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, अब आपको ये जो नंबर दिए हुए हैं इनको इस बॉक्स में फिल करके सबमिट बटन पर क्लिक करना है। आपके सामने सूची खुल जाती है। तो चलिए हम इन नंबर को इसमें डालेंगे। नंबर डालने के बाद सबमिट बटन पर क्लिक। अब आपके सामने कुछ इस प्रकार से इंटरफेस खुलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर ये नाम दिए हुए हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर इस सूची को डाउनलोड कर लेना है। इस डाउनलोड पीडीएफ के बटन पर क्लिक करके आपको इसे डाउनलोड कर लेना है। हो जाएगी, हम इसे ओपन करेंगे। सूची डाउनलोड हो चुकी है और सूची इस प्रकार से ओपन होती है। अब आप देख सकते हैं कि इस सूची में आप आराम से देख पाएंगे कि यहाँ पर किन किन लोगों का नाम दिया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर उनका नाम दिया गया है जिसको इसमें पात्र बनाया गया है। और यहाँ पर इस योजना से जुड़े जो अमाउंट है यानी एक लाख बीस हज़ार रुपये वो दिया गया है। और यहाँ पर पहली किस्त जो इनको दी जा चुकी है और किस तारीख में ये किस्त दी गई है वो भी जानकारी यहाँ पर दी हुई है। तो इस प्रकार से आप इस सूची में अपना नाम सबसे पहले चेक करें कि आपका नाम इस सूची में दिया गया है या नहीं दिया गया है और कितने पैसे यहाँ पर आपके पास आए हैं और आपको वो पैसे अभी तक मिले हैं या नहीं मिले हैं या आपका नाम इस सूची से हटाया गया है। तो अब हम बात करते हैं कि यदि आपका नाम इस सूची में नहीं है तो आप इसके लिए क्या करेंगे, कहाँ पर शिकायत करेंगे। तो उसके लिए हम फिर से बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं हम थ्री डॉट पर फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट अस के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं अब आपके सामने यहाँ पर ये फ़ोन नंबर आ जाते हैं। ये उन अधिकारियों के नंबर हैं जिनसे आप बात कर सकते हैं और अपनी शिकायत बता सकते हैं। ये देख सकते हैं, ये टोल फ्री नंबर है इनका, आप इस पर कॉल कर सकते हैं या फिर आप इस नंबर पर कॉल करके इसकी शिकायत कर सकते हैं कि आपको योजना के तहत आवास नहीं दिया गया है या फिर आपको आवास दिया गया था तो उसमें से आपका नाम हटा लिया गया है या फिर आपको पैसे नहीं प्राप्त हुए हैं। इन सब चीज़ों की जानकारी आप तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल बटन को प्रेस करें। हम फिर से एक नई योजना वाली वीडियो लेकर आपसे मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।